और अब बात shivpuri की, जहाँ पे केंद्रीय मंत्री Jyotiraditya Scindia के कार्यक्रम में टेंट गिरा है। खराब मौसम के चलते ये टेंट धराशायी हुआ है। सुरक्षाकर्मियों ने केंद्रीय मंत्री सिंधिया को सुरक्षित निकाला और कार्यकर्ता आभार सम्मेलन में शामिल होने के लिए पहुँचे थे सिंधिया। इस दौरान यहाँ पर देखिए कैसा एक बड़ा हादसा होते होते टला है, क्योंकि बारिश बहुत ज्यादा थी, मौसम खराब था, इसके चलते यहाँ पे इंतजाम जो काफी ज्यादा किया गया था वो इंतजाम भी फीका पड़ गया इस बारिश के सामने। ये टेंट देखिए धराशायी हो गया, लेकिन गनीमत रही, राहत ये रही कि आ, कोई किसी को नुकसान नहीं हुआ है। और यहाँ पर देखिए जैसे ही टेंट धराशायी होता है सब लोग अपनी जान बचाते हुए वहां से भागने की कोशिश करते हैं। अतुल गौड़ ज्यादा जानकारी के साथ जुड़े हैं। अतुल, यहाँ पे कोशिश तो तमाम की होगी टेंट कर्मियों ने कि इंतजाम अच्छा खासा हो, क्योंकि केंद्रीय मंत्री का ये पहला दौरा था सिंधिया का मंत्री बनने के बाद, लेकिन यहाँ पर देखिए बारिश ने सारे इंतजाम को जो है फेल कर दिया। और राहत की बात यह है कि इस टेंट जब धराशायी हुआ तो कोई हताहत नहीं हुआ है।
जी दीपिका, देखिए बिल्कुल आपने ठीक कहा कि कोई हताहत नहीं हुआ है, लेकिन हम आपको बता दें कि Jyotiraditya Scindia जो भाजपा के टिकट पर पहली बार सांसद बने हैं और अपनी लोकसभा क्षेत्र में धन्यवाद देने, मतदाताओं का आभार जताने कल पहुंचे थे। इससे पहले वो गुना पहुंचे, अशोकनगर गए और फिर वहां से shivpuri आए। Shivpuri जब देर शाम वो पहुंचे तो मौसम अचानक एकाएक खराब होने लगा था, लेकिन तब उतनी स्थिति खराब नहीं थी। वो रोड शो करते हुए धन्यवाद मंच पर पहुंचे और मंच पर जैसे ही पहुंचे तो मौसम बिगड़ चुका था। उन्होंने अपना एक संक्षिप्त में उद्बोधन दिया, संक्षिप्त में उन्होंने आभार व्यक्त किया और मंच पर खड़े होकर वो कार्यकर्ताओं के साथ, जिला अध्यक्ष उनके साथ मौजूद थे और तमाम नेता जो उनके साथ मौजूद थे, उनके साथ हाथ ऊपर करके जो धन्यवाद देने की कोशिश कर रहे थे, उसी बीच अचानक जो है तेज आंधी और बारिश के बीच में टेंट गिर गया और उनको कार्यकर्ताओं ने, सुरक्षाकर्मियों ने वहां से सुरक्षित निकालने में कामयाबी हासिल कर ली। दीपिका, इसमें खास बात यह रही कि उस समय टेंट पर बाकायदा बिजली चालू थी और अगर बिजली को सप्लाई को बंद नहीं किया जाता तो यकीनन बहुत बहुत बड़ा हादसा घटित हो सकता था, लेकिन भगवान की गनीमत रही कि वो इस तरह के हादसे के शिकार नहीं हुए और उनको पूरी तरह से सुरक्षित निकाल लिया गया। इस बीच कार्यकर्ता जो वहां मौजूद थे, आम जनता वहां मौजूद थी, वहां भगदड़ जैसी स्थिति मच गई। हालांकि पुलिस और प्रशासन की व्यवस्थाओं के चलते उनको ठीक तरह से निकाल लिया गया। जी दीपिका।
आ, बिल्कुल, यहाँ पे अब इस मामले में क्या कार्रवाई की जा रही है, क्योंकि देखिए मौसम खराब रहने वाला है, इसकी भविष्यवाणी मौसम विभाग की तरफ से लगातार की जा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं फेलियर तो यहाँ पे सामने आया है प्रशासन का।
जी बिल्कुल, देखिए फेल्योर है और इस तरह की जो आ, मौसम बिगड़ता है और उसके अनुमान पहले से जताए जाते हैं और इस तरह का मौसम का अनुमान पहले से प्रशासनिक अधिकारियों के पास में था, उसके बावजूद इतनी बड़ी संख्या में वहां कार्यकर्ता मौजूद थे, आम जनता मौजूद थी और जो मंच बनाया गया था उसकी सुरक्षा को लेकर भी प्रशासनिक अधिकारियों, पुलिस के अधिकारियों ने खास व्यापक इंतजाम नहीं किए थे और उसकी मॉनिटरिंग नहीं की गई थी। यही वजह है कि ये हादसे का शिकार हो गया। और जब शहर के बीचों बीच एक बिल्डिंग के किनारे लगा हुआ टेंट इतनी बुरी तरह से उखड़ गया आंधी की चपेट में आकर के, तो निश्चित तौर पे ये बड़ा फेल्योर है। हालांकि जिस तरह से Madhya pradesh में चौदह अन्य जिलों को कहा गया है अलर्ट पर रहने के लिए, मौसम विभाग ने कहा है कि बारिश, तेज बिजली गिर सकती है, इस तरह की घटनाएं जो हैं उसमें कहीं ना कहीं shivpuri भी आता है, तो उसमें shivpuri को भी अब सावधानी बरतनी होगी। जी दीपिका।
आ, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए आपका।